Hey, this is Mahi the Magic Girl. How are you all, my magical army? So, सबसे पहले ढेर सारी ब्लेसिंग्स आप सबके लिए इस जुलाई के मंथ के लिए, क्योंकि आज है फर्स्ट जुलाई और आप सबका ये मंथ सेलिब्रेशन से भरा हुआ हो, खुशियों से भरा हुआ हो, हैप्पीनेस से भरा हुआ हो, health, wealth, money, abundance, success, name, fame सब कुछ आपको मिले। ये मेरी दिल से, मेरी पूरी मैजिकल आर्मी के लिए और सारे लोगों के लिए दिल से मेरी ब्लेसिंग्स हैं। और एक इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट ये है जी कि रजिस्ट्रेशन का आज है लास्ट डे, क्योंकि हमारी मेन प्रैक्टिस आज से शुरू होने वाली है एक नए मंथ में, एक नई बिगनिंग और एक बहुत पॉजिटिव शुरुआत। सो, उसके बाद जो है ना आज शाम तक रजिस्ट्रेशन हो सकते हैं, उसके बाद रजिस्ट्रेशन हो जाएंगे क्लोज, और जो लोग इस बार रह जाएंगे वो परेशान ना हो, नेक्स्ट बैच मेरा फिर लॉन्च होगा जुलाई में और उसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे पाँच जुलाई के बाद। क्योंकि आ, मेरे को दूसरा बैच इसलिए लॉन्च करने का मन किया because इस वाले बैच के जो रिजल्ट्स हैं वो इतने अमेजिंग हैं, इतने अमेजिंग हैं, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मेरा इस बैच के साथ है। और जितनी भी सक्सेस स्टोरीज हैं आप कम्युनिटी टैब पर जाके देख सकते हो। बैच के सेकंड डे से ही सक्सेस स्टोरी आना शुरू हो गई थी। सो, uh, ये थी कुछ इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट। तो जो लोग uh, नहीं कर पाए हैं या उनको ऐसा लगता है कि कभी भी करा सकते हैं तो उनके लिए मैं बताना चाहूंगी कि आज आप लास्ट करा सकते हो। उसके बाद अगर रह जाते हो तो कोई बात नहीं, फिर जुलाई में ज्वाइन कर लेना। और हाँ, तीन चार सक्सेस स्टोरी तो बहुत कमाल के हैं, पढ़ना। और टॉपिक टॉपिक क्या, सेल्फ लव से स्टार्ट करते हैं ना जुलाई को, तो क्योंकि सेल्फ के साथ सेल्फ है ना तो सब कुछ है, that's why. सो इस जुलाई में ना आज पहले दिन, आज जुलाई का फर्स्ट डे है और आज ना खुद से प्रॉमिस करिए कि अपनी खुशी के इंचार्ज आप खुद हो, अपनी हैप्पीनेस के जिम्मेदार आप खुद हो। कोई भी इस दुनिया के इंसान आपको खुश नहीं कर सकता जब तक आप अपनी खुशी की जिम्मेदारी नहीं लेते हो। ऐसा देखा है कई बार जब आप अंदर से बहुत ज्यादा खुश होते हो तो बाहर से भी आपको आ, मौका मिलता है कि आपको दूसरे लोग उस टाइप से सरप्राइजेस देते हैं, आपको खुश करते हैं, आपको अच्छा फील कराते हैं, ठीक है। और जैसे ही हम अंदर से सैड होते हैं ना तो ऐसे एक्सपीरियंस हमें मिलने लगते हैं कि सामने वाले हमें और ज्यादा वही एक्सपीरियंस फील कराते हैं। और फिर हम कहते हैं कि यार कंगाली में आटा गीला एक बहुत फेमस कहावत है, यानी कि बुरी सिचुएशन आती है तो और ज्यादा बुरी बुरी आने लगती है। तो वहां पर मैं इतना बता सकती हूँ कि जब आप अंदर से खुश होते हो, अपने आप को खुश रखते हो, तो दूसरे लोग भी आपको खुश रखते हैं। इसका मतलब जो आपकी लाइफ है वो आपके थॉट्स का रिफ्लेक्शन है। ये सिंपल सी बात है अगर आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन जानते हो तो। तो जब आप अंदर से दुखी होते हो तो सामने वाले लोग भी आपको दुखी करते हैं ना।
तो आज ना खुद से प्रॉमिस करिए सिर्फ एक मंथ के लिए कि अपनी खुशी की जिम्मेदार मैं खुद हूँ। हो सकता है बीच बीच में थोड़ी बहुत सिचुएशंस ऐसी आए जहाँ पर आप हिल जाओ, माइंड को फिर आप वहाँ पर माइंड को स्विच कर लेना। खुद को खुश रखने की कुछ मैं टिप्स दे देती हूँ, कुछ टिप्स यानी कि सेल्फ लव का ये पार्ट है जो आप अच्छे से, आज मैं ना सारा एक एक साथ बता देती हूँ कि चार पाँच ऐसी बेसिक चीज है जो आपको आज से शुरू कर देनी है, अभी से शुरू कर देनी है। देखो सबसे पहली चीज कि don't compare yourself with others, चाहे वो फिजिकली हो, चाहे मेंटली हो, चाहे किसी की फैमिली हो। आ, हम कई बार कहते हैं यार उसकी फैमिली इतनी अच्छी है, आ, वो इतना ज़्यादा उसके पास पैसा है, वो फिजिकली इतनी ब्यूटीफुल है, ये है वो है, मैं ऐसी क्यों नहीं हूँ। Don't compare. पता है आपको आप जैसा इस दुनिया में दूसरा कोई नहीं है। सेवन बिलियन लोगों में से आप सिर्फ आप हो, दूसरे आपकी एक फिंगर इस फिंगरप्रिंट को भी मैच नहीं कर सकते, ठीक है। और तो अपने आप को सिंपल सा फंडा है, कंपेयर मत करना। अपनी अपनी जर्नी है, अपना अपना क्रिएशन है, जो जो जैसा है उसे वैसा रहने दो। अपने रियल एसेंस में रहो, अपने रियल एसेंस को खोना मत। और दूसरी चीज, ये सारी चीजें हैं health, wealth, relationships, career, and ये आप हो। जब तक ये नहीं होगा ना इन उंगलियों के साथ ये, तब तक ये फिंगर किसी काम की नहीं है। आप अच्छे से जानते हो। देखो इस वाली फिंगर से कोई काम कर लो, अगर ये है साथ में, ये थंब है तो यानी आप हो। इस वाली से भी कर सकते हो, इस वाली से भी कर सकते हो, इस वाली से भी कर सकते हो। एंड <clears throat> अगर ये ना हो तो बताओ कौन सी उंगली से काम करोगे? नहीं होगा। तो आप इस दुनिया में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो। You are the most important person in your life. ये अपने आप को फील कराना शुरू कर दो। अपने आप को देख के बोला करो यार I am one of the most important person in my life, मुझसे ज्यादा मेरे लिए कोई जरूरी नहीं है। और I am in charge of my own happiness, ठीक है। दो चीजें हो गई। एंड तीसरी चीज कि अपनी छोटी छोटी चीजों को अप्रिशिएट करना शुरू करो। यानी कि आपने अगर छोटा सा भी कोई काम कर लिया, लाइक खाना बना दिया, या आपने कोई पेंटिंग करी, या आपने कुछ ऐसा काम किया, तो अपने आप को तारीफ करो, अपने अपने आप को अप्रिशिएट करो। बेटर देन this कि आप दूसरों से एक्सपेक्ट करो उस चीज के लिए कि वो आपको कॉम्प्लीमेंट दें। आप रेडी हो गए, अपने आप को बोलने में क्या जाता है यार, आज बड़ी अच्छी लग रही है तू, हाँ यार हर रोज और ज्यादा अच्छी लगती जाती है, सीक्रेट क्या है भाई। तो मिरर में देख के अपने आप को खुद प्रेज कर लो, अपनी हर एक चीज को करो कि how I am intelligent, how I am talented, like इस टाइप से। चौथी चीज, अपने लिए ना सॉन्ग सुनना शुरू कर दो। मैंने जैसे बताया था, अपने लिए सॉन्ग डेडिकेट करो। One of the most favourite of my क्या है वो वाला है कि हाँ वो वाला नहीं है कि मैं अगर कहूँ तुमसा हँसी कायनात में नहीं है कोई, तारीफ ये भी तो सच है कुछ भी नहीं। तो कुछ बहुत सारे ऐसे सॉन्ग हैं जो खुद को ही हम डेडिकेट कर सकते हैं। और एक चीज़ आप ये शुरू कर दो, just feel yourself you are like a celebrity. आप एक सेलिब्रिटी हो, अब मैं बात इसलिए कर रही हूँ ऐसी क्योंकि सामने वालों से जो अफेक्ट होते हैं, सामने की सिचुएशन, सामने की ये, तो वो सेलिब्रिटी वाली जो फीलिंग है ना वो लेके आओ यार, I am a celebrity. और जो जर्नल लोग हैं वो ऑडियंस हैं, उसमें कुछ नेगेटिव होंगे, कुछ पॉजिटिव होंगे। और सेलिब्रिटीज को नहीं फर्क पड़ता है कि उसकी ऑडियंस कैसी है, because they know their real worth. अभी देखो, छोटा सा एग्जांपल देती हूँ। कुछ दिन पहले शाहरुख खान का जो बेटा था उसके ऊपर ड्रग्स का केस लगा था। दुनिया ने दुनिया भर की रील्स बना दी, दुनिया भर की मीम्स बना दिए, दुनिया भर की क्रिटिसाइज कमेंट्स कर दी। क्या शाहरुख खान जी ने एक बार भी उनको रिप्लाई किया? क्या एक बार भी बोला कि तुम ऐसा मत बोलो? नहीं, because they know their they know their real worth. उन्हें पता है कि मैं बादशाह हूं, मैं बादशाह ही रहूंगा। और बेटे ने जो किया सो किया, किया नहीं किया, अब मतलब जो भी है, सो उन्होंने किसी को कोई रिएक्ट रिएक्शन भी नहीं दिया। और आज भी आ, कुछ दिन तक वो बात चली, उड़ी और लोग शांत हो गए। एंड आज भी उनके लिए लोग क्रेजी हैं। ऐसा नहीं हुआ कि किसी के दो चार नेगेटिव कमेंट्स करने से उनकी वर्थ खत्म हो गई, नहीं हो सकता, because उनको उनकी वर्थ पता है। सो, अपने आप को ना सेलिब्रिटी वाली फीलिंग दिलवाओ। कोई नेगेटिव बोलता है जस्ट इग्नोर, कोई नेगेटिव फील कराता है जस्ट इग्नोर, कोई कहता है कि तुम्हारा फिजिकल अपीयरेंस ऐसा होना चाहिए था, जस्ट इग्नोर सेलिब्रिटीज। बस अपने देखो, हाँ मैं बताती हूँ, उनके जो डिजाइनर होते हैं ना, क्लॉथ्स के डिजाइनर सबके डिफरेंट होते हैं, कोई किसी की कॉपी नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि सबको अपनी चॉइस पे बहुत ज्यादा प्राउड होता है। तो आपको क्यों फील करना है you are celebrity है ना, सेलिब्रिटी है तो सेलिब्रिटी की तरह रहता है ना। क्यों किसी की आ, नकल करनी है या किसी से खुद को कंपैरिजन करना है या कुछ भी ऐसा। एंड उसके बाद आ, एक चीज ये कि सबको माफ कर दो आज ही। अगर किसी के लिए कुछ भी है ना दिल में, I forgive everyone and I also forgive myself. इससे क्या होगा कि दूसरों को तो इसमें फायदा है ही है या नहीं है। देखो, आप किसी को माफ करते हो नहीं करते हो, सामने वाले पे कुछ नहीं फर्क पड़ना, आप ही उसकी वाइब्रेशंस को, आप अपनी वाइब्रेशंस को उस चीज से अफेक्ट करते हो, तो माफ कर दो। किस लिए? ये भी सेल्फ लव का पार्ट है, ताकि आपकी वाइब्रेशंस क्लीन हो, आपकी सोल प्योर हो और आपके जो मैनिफेस्टेशन है वो डन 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 हो जाए। सो, <laughs> यही थी कुछ टिप्स। टिप्स भी नहीं है और ये इतनी लंबी चौड़ी नहीं है, इनको आप चलते फिरते फॉलो कर सकते हो। माफ करने में कुछ नहीं जाता। आ, सॉन्ग तो हम तब भी सुनते हैं, अपने लिए सुन लो। सेलिब्रिटी वाली फीलिंग, जब कोई सामने से कुछ बोले तो बोलो I am celebrity, मुझे रिएक्ट ही नहीं करना। अपनी छोटी छोटी चीज़ों की तारीफ करने में क्या जाता है। तो ये एक लाइफस्टाइल बना लो और ना प्रॉमिस करके जाओ कमेंट्स में कि आज से अगले तीस दिनों के लिए आप अपनी खुशी की जिम्मेदारी लेते हो।
कमेंट करके जाओ, एक कमिटमेंट दे के जाओ अपने आप को और तीस दिन बाद वापस आके ना हाँ एक एक वीक में बाद में आके ना वापस उस कमेंट में बोलना कि एडिट करना आके कि आज एक हफ़्ता हो गया है, आज दो हफ़्ते, तीस दिन तक ऐसे ही करना है। So thank you so much for watching again happy month in advance and registrations के लिए फिर से एक बार बोल देती हूँ। सो, आ जाइए और ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि आज है एक तारीख एंड आप न्यू बिगनिंग करिए अपने आप को एक गिफ्ट दे दीजिए पॉजिटिव लाइफस्टाइल का। सो डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना लोग पूछते हैं कमेंट में सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लेना रजिस्ट्रेशन की डिटेल्स मिल जाएँगी। So thank you so much for watching and आज मैं बहुत हैप्पी हूँ। I don't know why ऐसी एक्साइटमेंट है ना कि एक न्यू ईयर शुरू हुआ है और ऐसी एक्साइटमेंट रखनी है सबको अपनी लाइफ में। So thank you so much for watching take care and bye bye.